हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ इंडिया की second largest manufacturing industry commercial के अंदर, यानी कि कमर्शियल व्हीकल के अंदर बनाता है। और ये कमर्शियल व्हीकल के अंदर आपके लार्ज सेगमेंट और जो मीडियम सेगमेंट है दोनों को कवर करके चलता है। Eighth largest manufacturer of buses in the world, eighth largest manufacturer buses in the world. और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात करूंगा, fifteenth largest manufacturer of trucks globally. So तीनों सेगमेंट के अंदर इसने अपना मार्केट कैप्चर किया हुआ है। यानी कि एनी गेस, यानी कि अगर मैं बात करूं ashok leyland की, यस ashok leyland की मैं बात कर रहा हूं। ashok leyland का आपको मैं बताऊंगा थोड़ा। सो गाइस आइए मैं आपका स्वागत करता हूं अपने स्क्रीन के अंदर। तो ये ashok leyland का चार्ट मंथली बेसिस पे मैंने लगाया है, आप देख सकते हैं। आपको एक देख के एक मजा आ रहा होगा चार्ट देख के कि भैया एक कप एंड हैंडल, एक पावरफुल कैंडल बन रहा है, हमारा पैटर्न बन रहा है कप एंड हैंडल के नाम से। अब इस कप एंड हैंडल में यहाँ क्रिएट हो गया, होने को इसको यहाँ पे ब्रेकआउट होना चाहिए था, बट यहाँ पे ब्रेकआउट ना करके इसने दोबारा इसी जगह पर रेजिस्टेंस बनाकर, सप्लाई बनाकर, जोन बनाकर यहाँ पे एक छोटा सा पैटर्न और बनाया। जब जब ये दो एक पावरफुल कप बनने के बाद जब ये दो छोटे इस तरह के बनते हैं और ये जो लो होगा ये अपने प्रीवियस लो के नीचे नहीं होना चाहिए, यानी कि हायर लोज बनने चाहिए। जब अगर ये दो हैंडल अगर हायर लोज की तरफ से फॉर्मेशन जाता है, जब इसका ब्रेकआउट मिलेगा तो बहुत जबरदस्त पैटर्न होता है, जबरदस्त कैंडलस्टिक होता है। ये छोटा सा लॉजिक है। कप एंड हैंडल में आपको बताया जाता है कि बॉस एक कप होगा और एक हैंडल होगा और ये ब्रेकआउट होगा, काम कर लो ना। अगर मैं बोलूंगा कप एंड हैंडल, ये काम तो करता है, लेकिन साथ में अगर एक छोटा सा और हैंडल बन जाए तो भैया इसका जो ब्रेकआउट होता है वो डबल धमाकेदार होता है और जबरदस्त और जबरदस्त पैसा बनाने वाला पैटर्न बन जाता है। तो ये वीकली चार्ट में आपको मैंने दिखाया जो ब्रेकआउट कर रहा है और एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस बना रहा है यहीं पे। अगर इसने ब्रेकआउट किया, समथिंग कुकिंग वेरी बिग, और रोक सको तो रोक लो, इसमें एक्चुअली में समथिंग कुकिंग वेरी बिग है। टारगेट्स के लिए इस पैटर्न को फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर टेक्निकल हाईलाइट्स देने की मैं आपसे बात करूं, sir sixty R S I daily basis पे, वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे ब्रेकआउट करके निकला है। और क्या चाहिए? Apart from this twenty S M A, fifty S M A, ninety S M A, two hundred S M A, इसका क्रॉसओवर लेकर निकला है। कोई भी टाइम फ्रेम, लोग बोलते हैं कि अगर दो सौ के ऊपर है तो स्टॉक बिंदास बाइंग करना चाहिए। बॉस मैं यहाँ पे आपको छोटे टाइम फ्रेम से लेकर बड़े टाइम फ्रेम एस एम ए का बात कर रहा हूँ, एवरेजिंग मूविंग एवरेज की बात कर रहा हूँ, इसके अंदर भी ये ब्रेकआउट करके निकला है। और क्या आपको चाहिए? और मेरा फेवरेट पैटर्न, मेरा फेवरेट कैंडल, मेरा फेवरेट इंडिकेटर कैमरेला, आपको याद होगा हमेशा मैं कैमरेला की बात कर रहा हूँ। आर फोर के ऊपर भी ये पैटर्न निकला है, ब्रेकआउट करके ये प्राइस एक्शन निकला है। भाई ये तीन तीन पावरफुल कंफर्मेशन है, रोक सको तो रोक लो, something cooking still very big, but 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 सुनो सबको, लेकिन करो सिर्फ अपनी प्रॉपर एनालिसिस करो, प्रॉपर लर्निंग करो। लर्निंग करने के बाद आप सीखो। ये लर्निंग मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूं। इस तरीके के पैटर्न्स आपको भी मिलते हैं, कमेंट सेक्शन में बताओ। मैं आपके लिए कोई वीडियो स्टॉक के अंदर बनाना है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं आपके लिए वो वीडियो बना के लाऊंगा कि मुझे कैसा लगता है, क्या वाकई में पावरफुल है कि नहीं है। अब मैं थोड़ा सा फंडामेंटल बात कर लेता हूं, जो कि अगर ये भी मिल जाए तो तुरुप का इक्का बनेगा अभी मैंने दो इक्के दिखाए, अब तीसरा इक्का जो है वो भी आपको मैं दिखाता हूं। सबसे पहली बात, क्वार्टर फोर रेवेन्यू के अंदर जो रिकॉर्ड है ग्यारह हजार eleven thousand six twenty six crore का, thirty three percent year on year higher level पे बैठा है और हाईएस्ट एवर रिपोर्टेड जो इसने रेवेन्यू ग्रोथ को रिपोर्ट किया है thirty six thousand one hundred forty four crore, highest ever. This is wonderful sign. इस जगह पे मतलब एक अच्छी खासी फॉल के बाद कब बनाया, कब बनाने के बाद एक छोटा सा हैंडल बनाया और इसी जगह पे अगर आपका फंडामेंटल सपोर्ट कर जाए तो मजेदार है कि नहीं है। तो ये तुरुका इक्का है। साथ ही साथ प्लांट इन्वेस्ट करने जा रही है बारह सौ करोड़ का कम से कम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स एंड बसेस के अंदर, जो इनका अपकमिंग प्रोजेक्ट के अंदर है। इसके अंदर plans to expand I C V range, यानी कि intermediate commercial vehicles and bus portfolio to pursue market share growth के अंदर। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पावरफुल है और इसके पास पच्चीस सौ व्हीकल्स का ऑर्डर बुक ऑलरेडी पड़ा हुआ है। सो, आप इनके साथ अगर आप इस वीकली चार्ट को भी देखोगे तो मैं वीकली चार्ट में भी सेम पैटर्न देखो, एक वी शेप में जब भी मार्केट में गिरावट होती है और वी शेप की गिरावट के बाद अगर ये ब्रेकआउट होता है तो something cooking very big. So दोस्तों, और मैं आपको डिस्क्लेमर देना, देना चाहूँगा सबसे पहले रिकमेंड करने से पहले मैं as a SEBI registered research analyst सबसे पहले यही बोलूँगा कि बॉस एजुकेट योरसेल्फ, अपने आप को सीखने की कोशिश करो। ये वीडियो सिर्फ आपका एजुकेशन पर्पज के लिए बनाया है और आपको हेल्प करने की कोशिश दी है। क्या आपको लगता है कि ashok leyland ब्रेकआउट करेगा? करेगा तो कहां तक जाएगा, ये कमेंट करके जरूर बताना। सो, दोस्तों मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि इस स्टॉक के अंदर आप बाइंग कर सकते हैं। अगेन एज सेबी रजिस्टर्ड हो सकता है मेरे पोर्टफोलियो के अंदर भी ये स्टॉक अच्छी क्वांटिटी में हो, साथ ही साथ मेरे जो इन्वेस्टर्स हैं या फिर मेरे जो क्लाइंट्स हैं जो हमारी सर्विस ले रखे हैं उनके पास भी इस स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट हो सकता है। तो एज अ सेबी रजिस्टर्ड मैंने आपको डिस्क्लेमर देने की कोशिश करी है। अब यहाँ पे एंट्री की बात कर लूँ मेरे दोस्त, अगर यहाँ पे एक सौ सरसठ के ऊपर ये स्टॉक निकलता है तो buy above one sixty seven, stop loss हमारा रहने वाला है यहाँ पे करीब करीब एक सौ सत्रह का और हमारा टारगेट रहने वाला है करीब करीब यहाँ पे आपका, अगर मैं सो गाइस फर्स्ट टारगेट होगा चार सौ पचास के आसपास का और सेकंड टारगेट रहेगा हमारा छह सौ पचास के आसपास का। ये बहुत बड़े टारगेट्स दे रहा हूँ, सोच समझ के दे रहा हूँ क्योंकि दमखम है। सेकंड लार्जेस्ट, एट लार्जेस्ट और फिफ्टीन लार्जेस्ट कंपनी, सिर्फ लार्जेस्ट नहीं, सिर्फ नाम नहीं, बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम है ashok leyland. आते जाते रोड पे आप देखोगे बहुत सारे कमर्शियल व्हीकल सिर्फ इन्हीं के नाम पे चलते हैं। ईवी के अंदर भी बहुत अच्छा काम करने वाले हैं। तो यस, इसको एक as a best investment portfolio stock लेके जा सकते हो, buy and sit relax, but without stop loss never ever trade in the stock market. So एक सौ सत्रह का स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस के साथ आप काम करेंगे। सर मैं ये नहीं कहूँगा कि ये स्टॉक आपको हंड्रेड परसेंट या पाँच सौ परसेंट या हज़ार परसेंट यही स्टॉक आपको करोड़पति बनाने वाला है, बट इस तरीके के अच्छे स्टॉक्स आप अपने पोर्टफोलियो में रखोगे, भले पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट करोगे, लेकिन आने वाले टाइम में यही स्टॉक आपको दिखाने वाला है कि यार इन्वेस्टमेंट, पावर ऑफ इन्वेस्टिंग किस चीज़ का नाम है, किस चिड़िया का नाम है। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, लॉजिक समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए प्लीज लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और हाँ, अगर वाकई में आप ashok leyland से प्यार करते हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। Thank you so much, happy trading, जय हिंद।